नमस्कार बच्चो कक्षा 10 एक्सरसाइस 12.3 का कोशन नमबर 10 हम इस वीडियो में समझने जा रहे हैं सबसे पहले मैं जूम करके आपको प्रशन दिखा रहा हूँ ताकि हम पेगवार प्रशन समझे प्रशन है क्या देखे बच्चो प्रशन कहता है एक समबाहू त्रिभूज ABC का क्षेत्रफल 17320.5 सेनिमीटर स्केर है ये जो त्रिभूज है ये समबाहू है इसकी तीनों भूजाएं बराबर है इसका क्षेत्रफल हमें दिया हुआ है इतना इस त्रिभूज के परतेख शीर्ष को केंद्र मानते हुए त्रिभूज की भूजा के आधे के बराबर के त्रिजिया लेकर एक वरित खीचा जाता है हर एक भूजा पर जितना ये त्रिभूज है ना इसकी आधी त्रिजिया लेकर एक वरित बनाया गया है देखो यहां भी इस भूजा के साथ यहां भी यहां भी यहां भी इस प्रकार से यह तीनों ही वरित किसके बराबर होंगे बच्चों जितनी इस त्रीभुज की भुजा होगी हर एक भुजा होगी इसका मतलब क्षेतरफल दिया हुआ है समभाहु त्रीभुज का तो हम पहले त्री भुज़ की भुज़ा निकालेंगे वो जब भुज़ा होगी उसका आधा आधा इधर आधा इधर है ना तो आधा जो है वो वृत का क्षेतरफल स्वरी वृत की त्रिज़्या होगी ठीक है तो चायांकित भाग का क्षेतरफल अब ये जो चायंकित भाग है हमें इसका क्षेत्रफल निकालना है ये चायंकित भाग आपको दिखाई नहीं दे रहा होगा मैं कि इसको ग्रीन कलर से थोड़ा सा शेड कर देता हूं यह हमने एक शेत रफल निकालना है, तो बच्चों यह एक शेत रफल कैसे निकलेगा, देखो सीधी सी बात यह है, यह है त्रीभुज का शेत रफल, यह है, एक त्रीजिय खंड, यह है दूसरा कुरू की तो सबसे पहले बच्चों आये शुरू करते हैं इसको सबसे पहले इस प्रेशन में हमें चाहिए त्रिभुज की भुजा तो हम लिखेंगे त्रिभुज का क्षेत्रफल ये हमें दिया हुआ है बच्चो 17320.5 cm2 ठीक है त्रिभुज के क्षेत्रफल का फार्मुला यदि सम बाहू त्रिभुज है देखो यहां लिखा है सम बाहू यानि तीनो बढ़र है इस त्रिभुज के तो सम बाहू त्रिभुज हो तो उसके क्षेत्रफल का सूत्र होता है फार्मुला होता है रूट 3 बटा चार रूट 3 बटा चार ए स्केर बराबर है स्तारा 320.5 cm2 अब बच्चो कोशन में हमें दिया गया है रूट 3 कितना लेना है एक दिशमल इधर A square के साथ भाग हो रहा है उधर जाएगा तो 4 यहाँ पे गुना हो जाएगा रूट 3 यहाँ पर A square के साथ गुना हो रहा है इधर जाएगा तो यह रूट 3 भाग हो जाएगा अब बच्चो ध्यान से देकhना है स्तारा तीन सो बीस दशमलव पांच गुना चार बटा रूट तीन जो है बच्चो उसकी वैल्यू दी हुई है एक दशमलव साथ तीन दो जीरो पांच साथ तीन दो जीरो पांच अब आप ध्यान से देखेंगे तो यह आपस में कट सकते हैं लेकिन सिर्फ एक दशमलव का अंतर है तो दशमलव के अंतर को हटाने के लिए हम क्या करेंगे यह दशमलव हटाएंगे दशमलव के बाद एक अंक है तो यहाँ लग जाएगा दस यह दशमलव हटाएंगे दिशमलव के बाद एक दो तीन चार पांच अंक हैं तो यहां पांच जीरो लग जाएंगे चार पांच इस प्रकार से ऐसी करते हैं न बचो अब जो कटता है उसको काड़ देना है हमने तो देखो यह स्ताराद किसी और फैंस से कर लेते हैं चलो ग्रीन पैंसे कर लेते हैं एक साथ तीन दो जीरो पांच एक साथ तीन दो जीरो पांच तो यह रकम तो इस रकम से कटगी एक जीरो से यह एक जीरो कटगया बाकी हमारे पास बच गया चार गुना एक हजार ठीक है तो अब हम इसको आगे हल करते हैं A² आगया 40,000 40,000 जो होता है 200 का स्क्योर ठीक है 200 गुना 200 होता है 40,000 बच्चो देखो 2 दुनी 4 00 का स्क्योर होगा 4 0 ठीक है तो अब बच्चो A का स्क्योर यदि 200 के स्क्योर के बराबर है तो A किसके बराबर हो गया, 200 के बराबर हो गया, इसका मतलब A आ गया है 200 cm, यानि कि त्रिभुज की ये जो भुजा है, या ये भुजा है, क्योंकि ये सम बाहु त्रिभुज है, तीनों भुजा ये बराबर होंगी, तो A 200 cm का मतलब है, त्रिभुज की परतेक भुजा आ गय त्रीजिया है इसकी ये किसके बराबर होगी ये बराबर होगी त्रीभुज की भुजा के आधे के बराबर तो हम लिखते हैं वृत की त्रीजिया यानि की त्रीभुज की भुजा 200 सेंटीमीटर का आधा यानि की 100 सेंटीमीटर ठीक है बच्चो अब मैं आगे अपना प्रश मैं वही लिखने जा रहा हूं, च्छायंकित भाग का क्षेत्रफल, यह किसके ब्राबर होगा, त्रीभूज के क्षेत्रफल, तो मैं यहां लिख रहा हूं, ताकि आपको समझ भी आए, त्रीभूज का क्षेत्रफल, माइनस एक त्रीजे खंड यह है, दूसरा त्रीजे खंड यह है, तीसरा त्रीजे खंड यह है, यानि तीन गुना त्रीजे खंड का क्षेत्रफल, ठीक है बच्चो त्रीभुच का क्षेतरफल माइनस तीन गुना त्रीजेखंड का क्षेतरफल तो त्रीभुच का क्षेतरफल तो हमें कोशन में दिया हुआ था स्तारा तीन सो बीस दशमलो पांच सैनिमेटर स्केर अब त्रिजे खंड की क्षेत्रफ़ल का जो सूत्र होता है फार्मूला होता है वो होता है पाई R स्क्यएर थीटा बटा 350 डिग्री पाई R स्क्यएर थीटा बटा 360 डिग्री इसे हम हल करेंगे बच्चो देखो कैसे स्तारा 320.5 माइनस 3 गुना पाई बच्चो पाई की वैलू हमें कोशन में दी हुए है 3.14 लेनी है हमने तो 3.14 गुना आर स्केर आर अभी हमने निकाली वृत की तीजिया है 100 सेंडिमीटर यानि 100 गुना 100 गुना थीटा अब बच्चो थीटा चाहे थीटा इसको लो चाहे इसको लो चाहे इसको लो त्रिभुज के सम बाहु त्रिभुज है तो तीनों ही भुजाएं भी बराबर है और तीनों ही कौन बराबर होते हैं 60 डिगरी के इसका मतलब थीटा हो गया 60 डिगरी बटा नीचे है 360 अब हमें इसको हल करना है बच्चो ध्यान से समझना मैं थोड़ा सा इसको जूम कर रहा हूँ ताकि आपको साफ दिखाई देए ठीक है बच्चो सबसे पहले ये दशमलव बटाओ नीचे लगा दो एक दशमलव के बाद दो अंक है तो नीचे लग जाएंगे दो जीरो ठीक है बच्चो तो देखो सो से तो सो सीधा ही कट गया एक जीरो से एक जीरो कट गी छे के पहले में कट गया छे छिके चतिस उसके बाद बच्चो तीन के पहले में कट गया छे 3 दूनी 6 ठीक है बच्चो देखो 100 से 100 काटा 0 से 0 काटा 6 से 6 काटा 6 चिक है 36 6 3 पर कट गया 3 दूनी 6 तो यहां लिखे दिया 2 अब यह 2 आप 100 से भी काट सकते हो 314 से भी मैं कोशिश करूँगा 314 से काटने की क्योंकि 100 तो सीधा ही गुना हो जाएगा बाद में तो 2 से 314 कटेगा 2 एकम 2, 2, 5, 10, 2, 7, 14 तो यह आगया 157 ठीक है बच्चो अब हमारे पास देखो रकम क्या बन गई रकम बन गई यह है स्तारा 320.5 माइनस यहां देखो क्या बच्चा बच्चो यह 100 कट चुक है यह 36 6, 2, सब कट चुक है यानि नीचे कुछ भी नहीं है 3 कट चुक है यह 100 कट चुक है यह 6, 0 भी कट चुक है यानि 157 और 100 बच्चा बीच में है गुना 157 गुना 100 तो 157 पीछे 2, 0 लगा दो अब हम इसको माइनस करना है दशमलव 5 अधर दशमलव है निए तो अखीर में चुआ जाएगा दशमलव 5 अब 0 में से 0 निकाले 0, 2 में से 0 निकाले 2, 3 में से 7 नहीं जा सकता 3 यसे एक उदार लेगा तो यह बन जाएगा 13, 13 में से 7 निकाले 6, 7 ने 13 के लिए इसको एक दिया था बाकी बच गया, 6, 6 में से 5 निकाले, 1, 1 में से 1 गया, 0, इसका मतलब, यहां भी cm2 लिखना है, ठीक है, इसका मतलब क्या है बच्चों, कि हमारे पास, माइनस करके आया है, 1620.5 cm2, और यह क्या था, छायंकित भाग का क्षेतरफ़, छायंकित भाग कौन सा बच्चों, यह त् त्रिभुज और त्रिजिय खंडों, त्रिभुज में से, त्रिजिय खंड 3 माइनस करने पर यह जो चायंकित भाग आया था, उसका जो क्षेतरफ़ है, वो हमारे पास 1620.5 cm2 आ गया है, यही हमारा उत्तर है, तो देखो कितने सारे colors का मैं यूज़ करता हूँ, ताकि आप याद रखना, यहां से हमें A square फिर A मिला, A यानि त्रिभुज की भुजा मिली, हमें पता है, सर्कल की त्रिजिया, सर्कल की रेडियस है, त्रिभुज की भुजा का आधा, तो वृत की त्रिजिया होगी 200 का आधा, यानि की 100 cm, उसके बाद यह चायंकित भाग किसके सेंटिमीटर स्केर आ गया है, तो बच्चो, आशा करता हूँ, इस वीडियो के माध्यम से आपको यह प्रशन बड़े अच्छे से समझाया होगा, यदि आप इस प्रशनावली के अन्य प्रशनों को समझना चाहते हैं, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजे, ला से आप इनको अच्छे से समझ सकते हैं, धन्यवाद, मैं इसको थोड़ा सा मूव करके दिखा रहा हूँ, ताकि आपको लिखने में परिशानी नहों, आप इसको ऐसे करके लिख सकते हैं, जब यह बाला इसको वीडियो को यहीं स्टॉप करके लिख लीजे, जब यह पूर हो जाए तो नीचे करके इसको आप देख सकते हैं, धन्यवाद,